हलो फ्रेंड्स यह मेरा स्टॉक है इसमें देखते है क्या क्या है यह है यहाँ पर रेड ग्रूज लिया है यह देख सकते हैं रेड ग्रूज ब्लॉक रेड कलर का ब्लॉक क्यूप्स लिया है वाइट कलर का ब्रोकन में लिया है किट कैट ब्लैक किट कैट यहाँ पर है ब्लै और नकुमट लिया है थोड़ा सा और यह है वाइट बार चलो करंची स्टार्ट करते हैं जितना मुझसे पॉसिबल है उतना खाया जाएगा और इसका रिव्यूज हम आपको देंगे वाइट आइटम ज्यादा लिया है आज क्लेपोट क्रंच करके देखते कैसा लगता है पूरी तरह से मुझ में घूल जाता है एकदम मक्खन के जैसे सॉक्ट है नौन ग्रीटी आइटम है हाप बेक्ट और सॉक्ट आइटम यह जो एंड का पाट होता है यह हाड होता है लेकिन हमारे क्लेपोट का बिल्कुल भी नहीं है इसी के साथ थोड़ा पंड़ाप की मिट्टी क्रंच करते हैं आप अच्छा एग दम स्वाधिस्ट प्यूर नैच्रल अर्दिनेश एगदम मूह में घूल दाने वाला है बहुत सारे कस्टमर ने जुर्ण ने सैंपल में मांगा था वह दो दो केजी तक ले चुके हैं रही और दूरी और ने दम अट्टी आप्टाब्स बहुत अच्छा स्टॉक है पन्जाब के मिट्टी वाइट बार है ये तोड़ा हुआ हाड क्रंची में है ये हाड वाला सुपर टेस्टी है ये भी अच्छा ने लगना दिखाने को जुटा वाला ये सामान मैंने अपने करंच के लिए निकाला है मुझे नकुमत पंजाब की मिट्टी क्ले पॉट ज्यादा पसंद है इसको नेक्स्ट टाइम क्रंच करेंगे पानी में बिगो कर ड्राय क्रंच में ज्यादा नहीं खाया जाता है मैंने कभी ट्राइ नहीं किया है पेंसिल बहुत अच्छी है ये बबलु ब्राण से में ने लिया है बहुत अच्छा है चला स्टोन भी है स्माल साइज का लोकुमर्ट तो मेरा आल टाइम फ्योरेट है सुपर क्रंची और काफी अर्दी है मग मिट्टी है ये अंदर से प्लें लॉंग रिटी हलका सर शाइनी अंदर से रेडिश होता है बहुत अच्छा लगता है ये मग मिट्टी मुझे तो कि ये हार्ड क्रंच में है इतना बड़ा चंग्स नहीं खाया जाता है इसको ब्रेक करके खाएंगे इतना लिया तो है लेकिन खाना मुश्किल है इतना एक साथ पूरे दिन भर में थोड़ा थोड़ा खा सकते हैं इस फुक्ते मग मिट्टी तो रेड नकुमाट बहुत अच्छा है रेड नकुमाट बहुत अच्छा लगता है सब को जिनोंने भी आस्ते लग लिया है हमेशा उनका रिकवार्मेंट रहता है रेड नकुमाट का लेकिन इस बास टॉक में कम आया है अभी दो या तीन दिन में नया आने वाला है तब उसमें रहेगा रेड नकुमाट ज्यादा थोड़ा हार उत्ता है रेड नकुमाट जो हाड रहता है उसकी क्रंच के आवाज अठ्छी आती इसलिए हाड वाले को पसंद क्या रहता है क्रंची होता है इस तरह का कटर कटर आवाज आता है क्रंच में एहां प्रोस्टेड है यह तिर हाड में लिया है अच्छा तो लग रहा है आज हमने पंजाब का मिट्टी क्लेपोट थोड़े बहुत नकुमाट और स्लेट खाया है बाकी इतने आटम है इसका क्रंची जल्दी आपको दिखाएंगे तब तक चैनल का लाइक सब्सक्राब जरूर कर दिजिए थेंक्यों और बाइव फ्रेंड्स जरूर कर दिए